तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ladies pant cutting. तो आप इस वीडियो को देखकर किसी भी साइज़ की ladies pant cutting कर सकते हैं। तो हमने इस वीडियो में बताया है कितना आसन रखें, कितनी थाई रखें, ए टू जेड सब सारे डाउट्स क्लियर होने वाले हैं इस वीडियो में। तो इस पैंट को narrow प्लाजो भी कहते हैं। तो दोस्तों आइए सबसे पहले जान लेते हैं इसके लिए कपड़ा कितना लगता है।
जो नॉर्मल छोटी अर्ज का कपड़ा होता है, जो नॉर्मल सूटों के लिए जो कपड़ा आता है जिसकी एक मीटर की इकतालीस इंच की चौड़ाई होती है, तो वो कपड़ा दो मीटर लगता है। तो दो मीटर में नॉर्मल साइज़ का प्लाजो बन जाता है। अगर ज़्यादा हैवी साइज़ है तो आप सवा दो मीटर भी कपड़ा ले सकते हैं, 225 सेंटीमीटर तक कपड़ा ले सकते हैं। तो आइए अब इसकी कटिंग शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों मैं हूं अकील खान और आप देख रहे हैं akeel fashion designer. तो देखिए इस तरीके से हमने कपड़े को फोल्ड कर लेना है। जैसा कि देख सकते हैं आप, हमने कपड़े को चौड़ाई में डबल कर लिया है। तो ये किनारे वाली दोनों साइड इस तरीके से हमने अपनी ओर रख लेना है इस तरीके से, ठीक है। तो अब ये देखिए बंद वाली साइड, ये फोल्डेड साइड आगे पहुंच चुकी है और ये खुली वाली साइड हमारी ओर आ चुकी है इस तरीके से। तो देखिए इस कपड़े पर अब हम मार्किंग करेंगे। तो आपको ध्यान रखना है जब आप कपड़ा फोल्ड करेंगे, इस तरीके से कपड़े को मोड़ेंगे तो कपड़े की सीधी साइड अंदर होनी चाहिए और कपड़े की उल्टी साइड बाहर होनी चाहिए। ये मैं न्यू बिगिनर्स के लिए बता रहा हूँ, जो लोग नए सीखने वाले हैं। ये वाली साइड जो है यहाँ पर हम आसन रखेंगे और यहाँ मोहरी रखेंगे। तो ये वाला जो कपड़ा जो है इस तरीके से देख सकते हैं, ये बिल्कुल सीधा होना चाहिए, यहाँ से आड़ा तिरछा ना हो। पहले ही आप कटिंग करके इसको सेट कर लें, ठीक है। अब हम यहाँ पर आसन का निशान लगाएंगे, उसके बाद फिर हम लंबाई का निशान लगाएंगे। तो पहले हम आसन की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों हम आपको हिप के अकॉर्डिंग बताएंगे आसन कितना रखना है, किस साइज़ के लिए कितना आसन रखें। तो आपको यहाँ पर समझना बहुत ज़रूरी है। तो आपको हिप का नाप लेना है, जो कमर से नीचे वाला जो नाप होता है बॉडी मेजरमेंट पर जितना भी हिप आ रहा है उसको आप फोर्थ पार्ट करेंगे, यानी फोर से डिवाइड करेंगे, चौथाई भाग करेंगे। और जितना भी निकल कर आता है उस पर आपको डेढ़ इंच और ऐड कर देना है, डेढ़ इंच प्लस कर देना है उस पर, ठीक है। और जितना बनेगा उतना ही आप आसन का निशान लगाएंगे। और यहाँ पर देख लेंगे आप, यहाँ पर इंची टेप को एक इंच ऊपर निकाल कर निशान लगाना है आपको, क्योंकि यहाँ पर हमारा डेढ़ इंच का बेल्ट लगता है और आधा इंच मार्जिन यहाँ जाता है। उसके लिए हमको यहाँ पर एक इंच इंची टेप को ऊपर निकालना होता है इस तरीके से। तो देखिए जैसे कि मान लीजिए इस प्लाजो की हिप अड़तीस इंच है, थर्टी एट इंच हिप है। तो हमने जब इसको फोर्थ पार्ट किया, चौथाई भाग किया, तो निकल कर आता है साढ़े नौ इंच, नाइन एंड हाफ इंच। उस पर हमने डेढ़ इंच और ऐड कर दिया तो हो गया ग्यारह इंच, ठीक है। तो हमने इंची टेप को एक इंच ऊपर निकाल कर इस तरीके से ग्यारह इंच का आसन का निशान लगा देना है। अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ और क्लियर कर देता हूँ, क्योंकि कुछ लोग बहुत ज़्यादा पतले होते हैं तो उनके लिए यहाँ पर ये फार्मूला चेंज हो जाएगा। तो जैसे कि कुछ लोग नॉर्मल से ज़्यादा पतले लोग हैं तो उनके लिए आप हिप का फोर्थ पार्ट करेंगे, फोर्थ से डिवाइड करेंगे और जितना भी बनेगा उस पर आपको टू इंच प्लस करना है, यानी दो इंच और जोड़ देना है और उतना ही आसन का निशान लगा देना है। तो ठीक है, अब ये तो बात हो गई आसन की। उसके बाद हम लंबाई का निशान लगाएंगे। तो इंची टेप को ऐसे ही एक इंच ऊपर हमको रख देना है, इंची टेप को यहीं रखा रहने देना है। उसके बाद लंबाई का निशान लगाएंगे।
तो इसकी लंबाई, इसकी लेंथ है 38 इंच यानी 38 इंच। तो हमने 38 इंच का निशान लगा देना है इस तरीके से, और हमको दो इंच और छोड़ना है जो मोहरी के लिए हम फोल्ड करेंगे। तो दोस्तों ये हमने इंची टेप एक इंच इसलिए ऊपर निकाला है क्योंकि इस पर डेढ़ इंच का बेल्ट लगेगा और आधा इंच का मार्जिन सिलाई में जाएगा यहाँ पर। तो ये कंप्लीट फिक्स तैयार लेंथ आ जाएगी। तो आप इस तरीके से ही आसन का और लंबाई का निशान लगाएं। अब इन मार्क को हम स्ट्रेट कर लेते हैं। तो अगर आप इस तरीके से मार्क लगाते हैं, अगर आपके मार्क टेढ़े आ रहे हैं, सीधे नहीं लग पा रहे हैं, तो उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ, आप एल स्केल का यूज़ करेंगे। इस तरीके से एल स्केल रखेंगे इस निशान से मिलाकर, और ये वाली साइड जो है इस तरीके से किनारे के बिल्कुल बराबर से मिलाएंगे। तो ये निशान बिल्कुल सीधा लगेगा, कभी भी आड़ा तिरछा नहीं होगा। देखें, और थोड़ा आगे के लिए और ज़्यादा बढ़ाना है तो आप इस तरीके से थोड़ा और आगे के लिए बढ़ा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर इस तरीके से निशान उठाएंगे। यहाँ भी आप इस तरीके से इस चीज़ को देख लेंगे, यहाँ से बराबर रखेंगे ये वाली साइड, और यहाँ जो मार्क लगा है इस मार्क से हमको इस तरीके से निशान लगा देना है। उसके बाद ये जो किनारा है, इस किनारे से तकरीबन आधा पौन इंच अंदर के लिए निशान लगाएंगे। ठीक है, ये किनारा छोड़कर या पौन इंच अंदर के लिए निशान लगाएंगे और इस तरीके से सेप स्केल को रखेंगे यहाँ से किनारा छोड़कर। ये देखिए किनारा छोड़कर रखेंगे और ये एक निशान लगा देंगे यहाँ से इस तरीके से। उसके बाद ये देखते हैं कमर कितनी है। अब यहाँ पर कमर के हिसाब से निशान लगाएंगे। जो हमने आगे वाला जो निशान लगाया है तो इसकी कमर है जैसे कि 34 इंच यानी 34 इंच कमर है। तो 34 का आप 4 से डिवाइड करेंगे, चौथाई भाग करेंगे तो होता है साढ़े आठ। तो साढ़े आठ इंच का ये निशान लगा दिया, तो ये हो गया कमर का फोर्थ पार्ट। उसके बाद यहाँ पर जब हम प्लेट्स डालते हैं तो, तो डेढ़ इंच मार्जिन उसमें चला जाता है और एक इंच मार्जिन यहाँ सिलाई में चला जाता है साइड से और यहाँ आसन के पास। तो टोटल हो गया ढाई इंच। तो हमको यहाँ पर ढाई इंच आगे के लिए निशान और लगा देना है इस तरीके से। ये जो हमने आगे वाला निशान लगाया है इसको हम स्ट्रेट करेंगे, सीधा करेंगे इस तरीके से। ये जो हमने निशान लगा दिया है इसके बाद हम पौने दो इंच आगे के लिए और निशान लगाएंगे इस तरीके से। तो ये हमारी टोटल थाई आ गई, ये हमारी थाई रहेगी। तो जैसा कि देख सकते हैं, आप देखेंगे टोटल थाई कितनी है। तो ये यहाँ से यहाँ तक आ रहा है किनारा छोड़कर साढ़े तेरह इंच। तो ये सत्ताईस इंच थाई तैयार आएगी। और जैसे कि अगर आप और बढ़ाना चाहते हैं, थाई थोड़ी लूज करना चाहते हैं, वो मैं आपको बैक पर बता दूंगा किस तरीके से रखेंगे। तो देखिए उसके बाद हमने क्या करना है, इसका एक निशान लगा लेना है, हाफ कर लेना है। तो यहाँ से यहाँ तक जो किनारा है, किनारे तक नापेंगे तो उसका हाफ हो रहा है। अब ये देखिए टोटल यहाँ से यहाँ तक नाप लेंगे कि यहाँ से किनारे तक कितने इंच आ रहा है। तो यहाँ पर आ रहा है चौदह इंच, तो चौदह का हाफ होता है सात इंच। तो यहाँ से यहाँ तक जितना भी टोटल आ रहा है उसका हाफ निशान लगा देंगे और इसको आप सीधा कर देंगे इस तरीके से। ये देखें, उसके बाद यहाँ पर हम चार या साढ़े चार इंच तक एक प्लेट डालेंगे यहाँ पर इस तरीके से। तो यहाँ पर ये भी ये पौन इंच का मार्जिन चला जाता है सिलाई में। ये मैं आपको दिखाना चाहूँगा इस तरीके से। ये देखें, ये हमारी प्लेट्स रहेगी, हमारा सारा मार्जिन इस पर ऐड हो गया है। उसके बाद हम यहाँ से एक राउंड शेप बनाएंगे इस तरीके से। ये देखिए यहाँ से हम कटिंग करेंगे। अब मोहरी पर चलते हैं, मोहरी की बात आती है, मोहरी पर किस हिसाब से रखेंगे आप। उसके बाद ये जो हमने निशान लगाया है इसको देख लेंगे किनारे तक कितना आ रहा है। यहाँ से यहाँ तक ये सात इंच आ रहा है, तो यहाँ भी हम किनारे से लेकर सात इंच का एक निशान लगाएंगे यहाँ पर इस तरीके से।
ये देखिए यहाँ से यहाँ तक हमने सात इंच का निशान लगा दिया है। अब हमको मोहरी रखनी है, मोहरी किस हिसाब से रखनी है, तो जैसे कि हमको इसकी मोहरी चौदह इंच रखनी है, ठीक है। तो हम चौदह का फोर्थ पार्ट करेंगे, चौदह को फोर से डिवाइड करेंगे तो होता है साढ़े तीन इंच। तो इस निशान से इधर के लिए भी साढ़े तीन इंच का निशान लगाएंगे, इस निशान से इधर के लिए भी साढ़े तीन इंच का निशान लगाएंगे। तो देखिए हमने साढ़े तीन इंच पर इंची टेप को रख लिया है इस तरीके से, साढ़े तीन ये हो गया और इधर को हमने साढ़े तीन का ये लगा दिया। तो देखिए साढ़े तीन का डबल होता है सात इंच, तो यहाँ से यहाँ तक ये देखिए सात इंच का निशान हो गया। तो जैसा कि देख सकते हैं ये साढ़े तीन इंच ये हो गया और साढ़े तीन इंच ये हो गया। और इस निशान से मोहरी का फोर्थ पार्ट जितना बनता है उतना इधर के लिए लगाएंगे और मोहरी का फोर्थ पार्ट इधर के लिए लगाएंगे। उसके बाद हम शेप स्केल ले लेंगे। आपको ध्यान रखना है ज़्यादा शेप वाला स्केल यूज़ करना है, कम शेप वाला स्केल यूज़ ना करें। अगर आप थोड़ा लूज़ पजामा पहनना चाहते हैं तो आप कम शेप वाला भी स्केल यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ से रखेंगे हम इस तरीके से और इस तरीके से हम इसका निशान लगाएंगे। उसके बाद यहाँ रखेंगे किनारा छोड़कर और ये जो बाहर वाला मार्क है इस मार्क से रखेंगे इस तरीके से। उसके बाद थोड़ा तिरछा मार्क लगाएंगे बाहर की ओर इस तरीके से और यहाँ भी थोड़ा सा तिरछा करेंगे करीब एक सूत इस तरीके से। उसके बाद अब आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है, ये जो निशान लगा है ये क्रॉस वाला निशान लगाया है, यहाँ से हम तकरीबन ढाई इंच आगे के लिए रखेंगे इस तरीके से। ढाई तीन इंच रख सकते हैं आप आगे के लिए। और उसके बाद एक निशान यहाँ लगाएंगे हम तकरीबन पौन इंच, एक या पौन इंच रख सकते हैं, पौन इंच से लेकर एक इंच तक रख सकते हैं। तो ये जो हमने निशान लगाया अभी ढाई इंच का, यहाँ से रखेंगे इस तरीके से, हम इस तरीके से तिरछा करेंगे। इस पर आप कंफ्यूज ना हो, इस पर आसन कम नहीं होगा आपका, क्योंकि हम बैक उठाकर कटिंग करेंगे इसकी। तो अब इस तरीके से हमको इसको कट कर लेना है। तो ये देखें दोस्तों, इस तरीके से हमने यहाँ पर एक ये कट भी लगा देना है इस तरीके से। यहाँ से हम इस तरीके से जो हम डॉट्स डालेंगे यहाँ पर, प्लेट्स डालेंगे यहाँ पर, तो इस तरीके से हम फोल्ड करते हैं कपड़े को। उसके बाद हम बैक पार्ट कटिंग करना बताते हैं आपको। ये भी बताएंगे इस पर लास्टिक कितना डालना है, वो हम वीडियो के लास्ट में बताएंगे आपको। तो इस पैंट पर बैक साइड में लास्टिक डाला जाता है, वो हम आपको अभी आगे बताते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमने कपड़े को रख दिया, क्योंकि ये बड़ी अर्ज वाला कपड़ा है, डेढ़ मीटर अर्ज का कपड़ा था, तो हमने खुली वाली साइड आगे कर दी और ये बंद वाली साइड इधर रख ली है। फ्रंट को उठाएंगे तो देखिए ये जो हमने आसन का निशान लगाया था यहाँ, इसको हम सीधा कर लेते हैं इस तरीके से, ये देखें। उसके बाद यहाँ से हम करीब डेढ़ इंच आगे के लिए निशान लगाएंगे, इसको हम सीधा उठाएंगे ऊपर तक।
उसके बाद ये जो हमने यहाँ से कटिंग की है फ्रंट की, तो यहाँ से एक सीधा निशान लगाएंगे इस तरीके से, ये देखें। तो अब हमें यहाँ पर बैक कितनी उठाकर रखनी है वो समझ लीजिए। तो हम यहाँ पर बैक उठाकर रखेंगे पौने तीन इंच। तो मीडियम साइज़ के लिए आप ढाई इंच बैक उठाकर रखेंगे, मीडियम से थोड़ा ज़्यादा तो आप तीन इंच बैक उठा सकते हैं, और ज़्यादा हैवी साइज़ है तो साढ़े तीन चार इंच भी बैक उठाना पड़ती है। उसके बाद हम इसका क्रॉस मार्क लगाएंगे इस तरीके से। उसके बाद यहाँ से हम एक राउंड शेप बनाएंगे, ये देखें। आप चाहें तो यहाँ से यहाँ तक दो इंच भी आगे बढ़ाकर रख सकते हैं अगर थोड़ा लूज पहनना चाहते हैं तो। अब जान लेते हैं बैक कितनी बढ़ाकर रखें। तो नॉर्मल साइज़ के लिए, मीडियम साइज़ के लिए यहाँ से यहाँ तक बैक ढाई इंच बढ़ाकर रखी जाती है। अगर आप थोड़ा लूज़ पहनना चाहते हैं तो आप यहाँ से यहाँ तक तीन इंच भी बैक बढ़ाकर रख सकते हैं, और थोड़ा हैवी साइज़ है तो आप तीन इंच ही बैक बढ़ाकर रखें यहाँ पर। तो ये देखिए मैंने यहाँ से यहाँ तक ढाई इंच बैक बढ़ा दी है। उसके बाद हम मोहरी पर चलते हैं। तो देखिए अब हम मोहरी पर एक निशान लगाएंगे नीचे वाले पार्ट पर। तो इस तरीके से जो हमने इस तरीके से स्केल को रख लेना है जो हमने निशान लगाया था इस तरीके से, और हम बैक पार्ट पर भी निशान उठा देंगे इस तरीके से। तो जब हम सिलाई लगाएंगे यहाँ पर तो हमको ये निशान, तो इसी निशान से हमको मोहरी के लिए कपड़ा मोड़ना है। उसके बाद यहाँ से हम डेढ़ इंच बैक बढ़ाकर रखेंगे इस तरीके से। मोहरी के पास हमको डेढ़ इंच बढ़ाना है और थाई के पास ढाई इंच बढ़ाना है।
और ये स्केल रखना है हमें और मोहरी वाले को थाई वाले से मिलाएंगे जो हमने डेढ़ इंच बढ़ाकर रखा है नीचे।
और थोड़ा सा तिरछा के निशान लगाएंगे बाहर की ओर इस तरीके से। देखिए थोड़ा तिरछा करके बाहर को निशान लगा दिया है हमने। अब मैं आपको बताऊंगा लास्टिक कितना रखना है। तो जितनी भी कमर होती है उसका आप हाफ करेंगे और उसके बाद जितना हाफ बचेगा उस पर आपको थ्री इंच माइनस कर देना है, यानी तीन इंच कम करके लास्टिक डाल देना है। तो जैसे कि हमारी जो कमर जितनी भी होती है तो कमर का हाफ में तो बेल्ट लगता है आगे, ठीक है, जो हाफ बचता है उस पर हमको तीन इंच कम करके लास्टिक डालना होता है। जैसे कि मान लीजिए इसकी छत्तीस इंच कमर है तो छत्तीस का हाफ हो गया अठारह इंच। अब अठारह इंच बचा तो अब अठारह इंच में आपको तीन इंच और कम कर देना है, तो पंद्रह इंच आपको लास्टिक डाल देना है। इस तरीके से जितनी भी कमर है उसका आप हाफ करेंगे पहले, क्योंकि हाफ ये हो जाता है फ्रंट पर आ जाता है और जो हाफ बचता है वो बैक पर लास्टिक डाला जाता है। तो उस हाफ में से भी आपको तीन इंच कम करके लास्टिक डालना है। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं इस तरीके से।
तो ये जो हमने बैक के ऊपर तिरछा निशान लगाया है, क्रॉस मार्क लगाया है, इसी निशान से हमको कटिंग करते हुए नीचे तक ले जाना है।
तो देखिए ये जो हमने यहाँ से ढाई इंच बैक उठाकर रखी है तो यहाँ से हमने क्रॉस में कट किया है यहाँ से, जैसा कि देख सकते हैं दोस्तों। Thanks for watching video.